नौईडा पुलिस द्वारा बदमाशों की धर पकड तेज हो गई है इसी कड़ी में एक बार फिर से बदमाशों और पुलिस की बीच मुट भेड हुई जिसमें पुलिस की गोली लगने से बदमाश घायल हो गया घायल बदमाश की पहचान पही मुद्दीन के नाम से हुई है जो गैंक्स्टर एक्ट में लंबे समय से फरार चल रहा था वहीं इसकी उपर पहले से कई मुकद में दर्ज थे आलाकि इसका एक साथ ही मौके से फरार होने में काम्याब रहा है पुलिस अधिकारियों के अनुसार नाइडा के सेक्टर 88 गोल चक्कर के पास चेकिंग के दौरान एक बाइक में दो यूवक जा रहे थे जब पुलिस ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो बदमाशों की तरफ से फारिंग की गई पुलिस की तरफ से भी जवाबी फारिंग में एक बदमाश को गोली लग गई और वो मौके पर ही घायल हो गया पुलिस ने बदमाश के पास एक बाइक तमंचा और मोबाइल फोन बरामत किये हैं इसलिए पुलिस ने भी खलका सा फारिंग किया इसमें एक बदमाश का खलका सा भोली लग गई यह बड़ी क्रिमिनल है इनके फलप और वाइट बदमाश है यह वांची दिदी है महिस बदमाश का दूसरा साथी मौके से फरार होने में कामियाब रहा घायल बदमाश की पहचान फाहिम उद्दीन के नाम से हुई है फेस दो थाना पुलिस की तरफ से इस पर गैंक्स्टर एक्ट की कारवाई भी की गई थी फिलहाल पुलिस ने घायल बदमाश को अस्पताल में भरती करा दिया है जहां घायल बदमाश का इलाज चल रहा है साथी पुलिस मौके से फरार साथी बदमाश की तलाश कर रही है पंज़ाब केसरी टीवी के लिए नॉड़ा से गौरव गौर की रिपोर्ट